शिक्षा के शेत्र में अनोखी मिसाल सरकारी स्कूल में स्मार्ट कलास प्रात्मिक स्कूल में डिजिटल लाइबरेरी अटेंडनेंस भी लगती है बायोमेट्रिक टेबलेट प्रोजेक्टर से होती है पढ़ाई सुविदाएं हैं हाई फाई शिक्षा का सितारा स्वागत आप सबी का आर नाइन टीवी की खास पेशकश में मैं हूँ जबार खान शिक्षा गुडवक्ता के रैंकिंग में उत्तर परदेश का नंबर हमेशा से निचले पायदान पर रहा है स्कूल एजेकेशन क्वालिटी इंडेक्स 2019 की रेपोर्ट में उत्तर परदेश का नाम सबसे नीचे रहा हाला कि निती आयोक ने साल 2016 और 2017 के आकड़ों पर आधारिती रेपोर्ट तयार की थी आज तीन साल बात भी इस्तिती बदली नहीं है लेकि उत्तर परदेश में एक ऐसा सरकारी स्कूल है जिसके तुलना चीन और जैपान से की जाती है कहां है ये स्कूल और क्या खास है इस स्कूल में जो इससे उत्तर परदेश के दूसरे स्कूलों से बिलकुल अलग बनाता है क्लासरूम के बाहर बायोमेट्रिक अटेंडनेंस लगाते सिखशक छट पल लगे प्रोजेक्टर से पढ़ाई करते चाच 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 त्राएं और हाइटेक लब में कंप्यूटर सीखते बच्चे पहली नजर में आपको ये किसी प्राइबेट स्कूल सरी का दिखाई देगा जहां सुविधाओं की कोई कमी नहीं होती मगर हकीकत में ये नजरा उत्तर प्रोदेश बेसिक सिख्या विभाग के अधीन आने वाले गौडा के एक प्रात्मिक स्कूल का है हमें पता चला कि गौडा जिले के करेंगंच तहसील में धौरहरा प्रात्मिक विध्याले की तुलना चीन और जापान जैसे मुल्क के स्कूलों से की जाती है तो इस दावे की परताल करने आन नाइन टीम जा पहुँची सरस्वती के उस आगन में जहां गरीब बच्चों के रिसिक्षा की लौ जलाई जा रही है यहां विध्याले चर्चा का बिसर बना हुआ है अमरीका, बियतनाम, पंकांग और कनाड़ा का डेलीगेशन यहां तक आ चुका है और यहां के सिचकों वा बच्चों की तारीफ कर चुका है ऐसे स्कूल में आज हम पहुँचे हैं और हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से यहां के सिचक ने ऐसी बेउस्थाएं दी जो देशी नहीं, बिदेशों में भी अपना नाम कर चुका है आनाइन की टीम उस वक्त स्कूल पहुँची जब ब्रागन में छाठ छात्राय प्रातना कर रही थी अमूमन सरकारी स्कूलों में छात्र जमीन पर बैठ कर आस्मान छूने की ख़ाप संजोते और पढ़ाई करते मगर जब आनाइन की टीम दोहररा के इस स्कूल की एक क्लास में पहुँची तो यहाँ के क्लासरूम का माहौल दूसरे स्कूलों की क्लासरूम से बिल्कुल अलग था यहाँ सभी छात्रों के लिए प्राइविट स्कूलों की तरहे पुरसी टेवल का इंतजाम था बच्चों से जानने की कोशिज करेंगे कि क्या कुछ उनको पढ़ाया जाता है यह सरकारी स्कूल कॉन्वेंट स्कूलों को मात देता है यहां करीब साड़े 300 बच्चे पढ़ाई करते हैं बताया जाता है कि बहतर सुविदाओं के चलती स्कूल में एड़िशन हमेशा फुल रहता है राष्ट्री और अंतराष्ट्री अस्तर फर स्कूल कई तरह के अवार्ड से नवाजा जा चुका है एचराही ने कई देशों के डेलिगेशन भी वित्याले का दौरा कर स्कूल की स्टेडी कर चुके है तो देखने आते हैं कि परियावरण को लेकर के कितने जागरूख हैं और क्या गाओं में बच्चों को और उनके पैरेंस को क्या शिखा रहे हैं सुविदाओं के साथ साथ स्कूल में सिक्षा कास्तर भी कॉन्वेंट स्कूलों जैसा ही है प्राइवेट स्कूलों की तरह यहां बच्चों को समझाने के लिए अनोखे तरीके अपनाये जाते हैं अधिकान सरकारी स्कूलों में छात्रों को पढ़ाने के लिए प्रयाप्त किताबें तक महिया नहीं हो पाती मगर धररा की यह चात्र टैबलेट से पढ़कर कॉर्णमेंट स्कूल को माद देते हैं यहां बच्चों को कम्प्यूटर की सिख्षा भी दी जाती है प्रयबेट स्कूलों में कम्प्यूटर क्लास के लिए अलग से मोटी फीस वसूली जाती है मगर यहां यह सुविधा निश्वल्क है चोको टैबलेट, मॉबाइल फोन, प्रोजेक्टर, टैच बोर्ड, इस सारी चीज़ें सोलर एनरजी, बहुत सारी सुद्धाएं हुने कठा किया है मैं यह चाहता हूँ कि हम कुछ ऐसा करें कि समाद में हमारी अलग पहचान और लोग वही परमपरा गुरु असिष्ट वाली फिर से दोरहें हकिकत में धोरारा का स्कूल सच में बाकी स्कूलों के लिए एक मिसाल पेश करता है स्कूल का मैनेजमेंट जितना ध्यान शिक्षा के स्तर पर रखता है उतना ही ध्यान खेल कूद और दूसरी एक्टिविटीज पर भी रखता है सरकारी स्कूलों के अंदर तरह तरह के गेम्स होते हैं यहां तक कि आए दिन सांस्कृतिक कारिकरम भी स्कूल में होते हैं और छोटे बच्चे उर्में हिस्सा लेते हैं रंग विरंगी दिवारों पर सजे प्रशस्त्री पत्र धोरहरा के प्रात्मिक बिद्याले की काम्याबी का वो आइना है जिसके सामने दूसरे सरकारी स्कूलों की तस्वीर धुदली नजर आती है कुछ समय पहले तक ये स्कूल भी असुवीदाओं के समंदर से घिरा हुआ था मगर स्कूल के प्रिंसिपल रवी परताप को जब इसकी कमान मिली तो स्कूल काम्याबी हासिल करता गया जब मैं यहाँ पर आया तो ये भी एक सरकारी स्कूल की भाती हुआ करता था समय के साथ स्कूल में सिक्षा का स्तर तो सुद्रा ही साथ ही अन्य अक्टिविटी भी स्कूल में होने लगी आज स्कूल की अपनी बेफ साइट और यूट्यूब चैनल भी है स्कूल में सभी स्टूडेंट्स, टाई, बेल्ट और और आइडिन्टिटी कार्ड के साथ फुल इनिफॉर्म में आते हैं स्कूल में बच्चों के लिए हाई स्पीड इंटरनेट के साथ ही वाई-फाई की सुविधा भी है बच्चों पर निगरानी रखने के लिए सिसी टीवी लगाए गए है इसके अलावा स्पूल का अपना एक बेंड गुरुप है जिसमें क्लास एक से लेकर क्लास पाशवी तक के बच्चे शामिल है रोजाना बच्चों की स्पूर्ट क्लास भी लगती है जिसके बच्चे गेंड खेल कर मांसिक और शारिरिक तोर पर खुद को मजबूत करते हैं इसके अलावा बच्चों के मिकास के लिए आयए दिन स्कूल में सांस्कृतिक कारिकरवों का आयुजन होता है शिक्च्चा और सुविधाओं के साथ साथ बच्चों के स्वास्त का ध्यान भी स्कूल में रखा जाता है स्कूल में रोजाना मिड़े मील मिलता है जो रुटीन चार्ट के मताबिक डेली बदलता है मिड़े मील का किचन भी साफ रहता है सिख्षा सुविधा जैसे हर पहलू पर खरा उतरता धौरहरा का ये प्रात्मिक स्कूर हकीकत में सुवे के दूसरे सरकारी स्कूलों के लिए एक जीख है अगर सभी सरकारी स्कूलों के छात्रों को धौरहरा के प्रात्मिक विध्याले जैसे सुविधाय मिलने लगे तो सिख्षा गुरुवत्ता के पैमाने पर उत्तर प्रदेश का स्थान पहले से बेहतर हो जाएगा गोन्डा से शिवम मिश्रा, आनाइन टीवी, उत्तर प्रदेश, उत्राखन तो उत्तर प्रदेश के पूरवी इलाके जिला गोन्डा की ये तस्वीर आपने देखी और गोन्डा की तेरे घाजियावाद में भी एक ऐसा स्कूल है जो सरकारी है मगर स्मार्ट स्कूलों की शेड़ी में आता है, यहां की खोड़ा कॉल्ली में सुविधाओं की भरमार है मगर असुविधा यहां किस तरीके से हावी है, कॉल्ली में सरकों से लेकर के साफ पानी तक की सुविधा नहीं है मगर यहां एक ऐसा स्कूल है जहां बच्चों को वो भारी सुविधाय मिलती है जो एक कॉन्वेंट स्कूल में दी जाती है प्रात्मिक विद्याले खोड़ा भी उत्रप्रदेश की बहतर स्कूलों में अपना स्थान तरज करवाता है यही बच्चों के पास वो तमाम सुविधाय हैं जो कॉन्वेंट स्कूलों के बच्चों को मिलती है प्रात्मिक विद्याले एक खोड़ा गाजयबाद में मौचूद है और यह जो स्कूल है इसका जायजा लेने हम आए हैं तो सबसे पहले हम शुरुवात मिड़े मील से करेंगे क्योंकि वह हमें दिख रहा है तो किस तरीके का मिन्यों होता है क्या-क्या बच्चों को देते हैं आप लोग मगर खोड़ा की सरकारी स्कूल में बच्चों को मिलने वाला मिड़े मेल पोश्टिक है यहां बच्चे पहले मन से पढ़ाई करते हैं फिर पेट भर खाना खाते हैं यहां पे जो बच्चे हैं आप सब यहां पर आपकी यहां चल जो है किया करने को मिलता है है कैसे खुश हैं और उनको जो है करकुल एक्टिविटीज जो होती है वो करने का मौका मिल रहा है यहां पर उनके लिए इंतिजाम भी किये गए है गाउं गोद लेने की तर्श पर घाजबाद के सांसद वीके सिंग ने इस स्कूल को गोद लिया था गोद लेने से पहले इस सरकारी स्कूल की हालत भी खराब दे मगर जब से सांसद की देखरेक में यह स्कूल आया है तब से स्कूल की दिन बदलने लगी है सरकारी स्कूलों का नाम सुनते ही जहन में जरजर इमारत की तस्वीर बनती है मगर खोड़ा के इस स्कूल की इमारत दूसरे सरकारी स्कूल से बिलकुल आलग और यह जो स्कूल का जो यह प्लेगरांड कह लीजे यहाँ पर भी अच्छे से ब्लॉक पैल्स लगे वे जिससे जो बच्चे हैं वो गिरे ना उनको चोट ना आए तो जो कक्षा है उनके सबके इंतिजाम अच्छे हुए है अगर हम स्कूल पर गौर करें तो यहाँ पर अच्छे से स्कूल हुआ है अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर गंदगी भी नहीं आपको मिलेगी मेंटेनेंस अच्छा हुआ है स्कूल के प्रिंसीपल ने बताया कि सांसत वीके सिंग भले ही स्कूल नहीं आते वगर उनके द्वारा गोड लिया गया स्कूल बहुत बदल गया है कि एनुम लोगों ने काफी कॉपरेट कराइस कुल को उनकी हैます मेरे सुपूल का पेले रूम दोहीं थे खमपे कंदिशन थेक नहीं थी तो मैंने समसा mit मताएग जिसे इसकुल के बारे में बताया कि इस इसकुल मैं बच्चुल में बज़्चों केoleड़ Congress तो उन्होंने इस बात को प्राथ्मिदा से ली और सांशन मोहदई जी ने इसके लिए काफी परियास करा और हंस फॉन्डेशन को उन्होंने बोल के इस इसकोल में फनीचर बच्चों की बेढ़ने की बेवस्ता और इसकोल में सवेदी और फरस तूटे हुए पड़े थे बिल स्कूल में स्मार्ट ग्लासेश चलती हैं ब्यूरर रपोर्ट आर नाइन टीव ग्रेटर नोड़ा की तरे मुरादाबाद के विदायक अजीत पालत्यागे ने दो स्कूलों को गोद लिया विदायक जी ने जब ये स्कूल गोद लिया तो बच्चों को उम्मीद थी कि अब उन्हें अच्छी शिक्षा मिलेगी मगर ऐसा हुआ नहीं विदायक जी के गोद लिये दोनों स्कूल आज भी बदहाली के आसूर हो रहे हैं स्कूलों में ना तो बच्चों के बैटने के लिए टेबल कुर्सी का इंतजाम है और ना ही स्कूल की अबारत दुरुस्त हो पाई है बदहाली स्कूलों के दशा और दशा बदलने के लिए मुरादनगर के विदायक अजीद पाल त्यागी ने शेत्र के दो स्कूल गोद लिये थे बच्चों को भरोसा था कि पाटशालाओं को मीदों के पंक लगेंगे मगर उनका भरोसा अंदेखी और लापरवाही की फेट चड़ गया वो हो जाती है तो फिर सब बच्चे को चोटा है यहाँ पर फससा बनना चाहिए मतलब लैंटर सा जोड़ाले और यहाँ पर हर जगा यह लैटरिंग वाटरूम में सब जगा साफाई होनी चाहिए विधायक द्वारा गोद लिये इस स्कूल की सिथी क्या है जानने के लिए हम पहले मुराद नगर वाले प्राथमिक विद्याले पहुंचे यहाँ बच्चे जमीन पर बैठ कर पढ़ाई कर रहे थे इस वक्त हम मुराद नगर के प्राथमिक विद्याले एक और दो में मौझूद है इसको भी विधायक अजीब पाल ने जो है गोद ले रखा है अब हम आज इस स्कूल में ये जानेंगे कि क्या क्या किया है विधायक में तो जिस तरीके से मैं अंदर गुजर रही हूँ पानी का आलम ये है कि स्कूल में टॉयलेट की स्विधा तो है मगर बच्चों को पानी भर कर वाश्रूम तक ले जाना पड़ता है तो यहां के अगर वाश्रूम की बात करें तो आप देख सकते हैं बच्चे बाल्टी में पानी भर के लेके जा रहे हैं यहां से अंदर पानी की सप्लाई तक नहीं है और ना यहां पर टाइल्ज लगे वे हैं ना कोई पेंट हुआवा है ना सबर समर सीवल इसमें हैं कोई कि तैयारी कुछ भी नहीं हुई व कुछ विकास के अगर हम बात करें तो कुछ भी नहीं हुआ वाए। बच्चों को भी परिशानिया होती हैं कि वे इतना पानी भर के लेके जाते हैं। वाश्रूम में उनको पानी मिलना चौह बो भी नहीं होता। इसके बाद हम उकलारसी के प्रात्मिक स्कूल पहुँचे यहां भी सुविधाओं के नाम पर मासूम बच्चों को विधायक जी का धोखा ही नसीब हुआ इस वक्त हम प्रात्मिक विधाले उकलारसी नमबर वन में मौजूद है और यहां पर मैं आपको दिखाना चाहूँगी जहां से हमने शुरुवात की सामने ये गंदगी का नाला हमें दिखा कूडा पड़ावा दिखा तो गंदगी से ही यहां स्कूल की शुरुवात हुई है ये स्कूल विधायक आजीत पालत्यागी ने गोद ले रखा है अब हम अंदर चलेंगे और देखेंगे कि क्या कुछ इस स्कूल के लिए क्या है गोद तो लिया है लेकिन क्या इस स्कूल म पानी पर जाता होगा गंदगी भी है और मैं आपको दिखाना चाहूंगी जिस दरी पर बच्चे बैठे हैं वो कितनी गंदगी दरी है जो यहां पर बच्चे बैठे वे आदे बंचों के पास तो बैंच है जो बाकी बच्चे हैं उनके पास बैंचे नहीं है और जिस दरी प हम बहुत मैनत करती हैं हमें पढ़ाने के लिए स्कूल में बहुती दस्ट साफ कराती है और फिर भी पहली पॉल्मियूशन है फिर भी हम बुमार पड़ जाते है क któlas कि दिक्कत होती है और यहां पर टीचर भी नहीं है और बारिश होती है यह गंदा रहता है और स्वस्ता भी नहीं होती गोद लेने के बावजूद बदहाली के शिकार हो रहे स्कूलों के हालत पर शिक्षकों का कहना है जो भी स्कूल में जो विवस्थाएं हैं उन्होंने खुद ही की हैं क्या क्या समस्याओं से आप जून रहा हमें तो बहुत सारी समस्याओं दिख रही हैं आप किन समस्याओं से जून जीरो से लेके टैन तक सारी समस्याओं ही समस्याओं हैं क्योंकि सबसे में हैं कि हम बच्चों को जो चीज या देना चाह रहे हैं क्रूंकि आज कल बच्चे देखते हैं कि गाओं में पहुत अच्य-त्य स्कूल्स हो गए हमारे यां पढ़ाई अच्छी ये बच्छी सारी सिटी के नेगे हैं लेकिन हमारे स्कूल का इंफ्रास्ट्रॉ्स्क्थ्र बहुत इन्फिरियर आपको मैं दिखाती हूँ यह रूम की हालत ऐसी है कि हमें लगता है एक दिन गिर जाएगा आप देखिए बेंच फर्णीचर की कोई व्यवस्था नहीं है हम यहां पे टाट पट्टी विचाते हैं तब बच्चे बैठते हैं और उसमें भी जब नीचे फर्श गिला हो तो आप खुद ही सो सकते हैं कि सर्दी में बच्चों का क्या हाल होता हूँ जिन दर्यों पर बच बच्चे बहुत गिरते हैं चोट लगती है कई बारतों पच्चे को सिर्भी फट जाता है और बहुत सारी प्रॉब्लम यहां पे हैं इंफ्रस्ट्रक्चर की तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है जबकि एक में रोट का स्कूल है और अधिकारी भी यहां पर आते जाते रह इसकोलों की तश्या पर विधायक जी का क्या कहना है आप खुद सुनिए शुरुआत करने जा रहे हैं उसके अंदर एक दो नहीं जितने भी नगर पालिका और नगर निगम चेट में स्कूल होंगे उन्हें का उत्षी करन करना मेरी जिम्मेदारी है मैं अपनी जिम्मेदारी को पूंद रूप तो विधायक जी करतब इससे पीछे हटते भी नगर प पढ़ रहे हैं उनकी जो जिन्दगिया हैं वो कितने खत्रे में हैं और अगर हम प्रिंस्पल की बात करें तो उनका भी साफ कहना है कि अगर कोई दुर्गटना हो जाते है तो उन्हें सिस्पेंड होने से डर लगता है वो यहां आए ये हाल देखे गए पर उन्हाने साफ क हट गए कैमरा परसिन केसर के साथ मैं फराखान आरनाई टीवी मुराद नगर और हमारा इस पेशक्ष्ट में अच्छे और बुरे दोनों तरह के विवस्ताओं से जूज रहे स्कूलों के इन हालत को दिखाने का मकसद यही है ताकि हर स्कूल को बहतर स्कूल बनाया जासके अभी के लिए इस खास पेशक्ष्ट में इतना है झाल